हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप and welcome back to coastal dude vlogs. आज के वीडियो पे मैं आपको बताऊंगा motovlogging setup के बारे में। motovlogging का setup जो है वो कल हमारे पास यहाँ डिलीवर हो चुका है। चलिए एक छोटे से इंट्रो के बाद आज के वीडियो का हम स्टार्ट करते हैं।
Behind closed doors, I'm a fool for your love.
दोस्तों पिछले व्लॉग पर मैंने जैसा आपको बताया था, मैं एक सेपरेट व्लॉग बनाऊंगा motovlogging setup के ऊपर। दोस्तों ये सब setup है जिसको मैंने Flipkart से ऑर्डर किया था। सब चीज़ें हैं जो motovlogging के लिए ज़रूरी हैं। सबसे पहले आपको motovlogging के लिए ज़रूरत है एक हेलमेट। दोस्तों हेलमेट के बिना आप motovlogging नहीं कर सकते हो, क्योंकि जिसको हमने setup के लिए मंगवाया है वो चीज़ सिर्फ हेलमेट के ऊपर ही लग सकता है। और एक चीज़ है मैंने नोटिस किया है, जितना आपका हेलमेट वेट होगा उतना ही आपको स्टेबलाइजेशन अच्छा मिलेगा। मैंने जो ये हेलमेट है डेमो के लिए अभी फिलहाल तो लिया है, इसको भी मैं रेगुलरली यूज़ करता हूँ। ये मैंने एक साल पहले लिया था, बहुत ही लाइट वेट हेलमेट है। ये वीडियो बनाने के पहले मैंने सब इसके ऊपर अटैच करके देखा है, उतना मुझको स्टेबलाइजेशन नहीं मिलता है। मैंने मेरे दोस्त के हेलमेट पर इसको अटैच करके देखा है, उसका थोड़ा हेलमेट हैवी कंपेयर टू मेरा, उसका हेलमेट पर बहुत ही अच्छा स्टेबलाइजेशन मिलता है, क्योंकि सर के हेलमेट बैठता है। ये क्या होता है कि हवा को ऐसा ऐसा हो जाता है, हिल जाता है। मैं आपको सजेस्ट इतना ही करना चाहता हूँ कि अगर आप motovlogging करना चाहते हो तो हेलमेट जो है थोड़ा हैवी वाला लीजिएगा, थोड़ा वेट वाला लीजिएगा, क्योंकि अगर आप लाइट वेट लेते हो तो आपको स्टेबलाइजेशन अच्छा नहीं मिलता है, वेट वाला लेते हो तो आपको स्टेबलाइजेशन बहुत ही अच्छा मिलता है। दोस्तों चलिए हम जानते हैं अभी motovlogging setup के बारे में। दोस्तों सबसे पहले आता है एक Chin Mount. दोस्तों ये Chin Mount जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है motovlogging बनाने के लिए। ये जो है आपके हेलमेट के ऊपर लगता है, इसके बिना आप motovlogging नहीं कर सकते हो। ये आपको Flipkart पे डिफरेंट डिफरेंट प्राइजेस में मिलेगा और इसकी क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है। इसको आप मोबाइल भी अटैच कर सकते हो, आपका गोप्रो हो तो इसको भी अटैच कर सकते हो इसके ऊपर। तो ये कैसा है कि अंदर से ये जो है वो रबर का बना हुआ है, ये दूसरा ही क्वालिटी है, बहुत अच्छा क्वालिटी है, ये रबर का बना हुआ है। और इसके ऊपर जो है वो तीन लेयर का प्लास्टिक है, जिसको आप ऐसा बेंड भी कर सकते हो। देखो आपका हेलमेट जो बेंड होता है ना, आगे का आगे का ऐसा होता है ना, इसको आप लगा सकते हो इस तरह से। और इसको तीन, तीन जो कॉर्नर है इसका, ये दो ऊपर का दो कॉर्नर है और नीचे का एक कॉर्नर है, इसको एक बेल्ट जैसा दिया है, ये इसको मतलब मजबूत से पकड़ने के लिए कुछ इस तरह से। देखिए अभी ये जो है ऊपर का ये लॉक है, कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। देखिए कि एक बेल्ट जो आप लेते हैं ये वाला, अगर सपोज ये वाला आप लेते हैं, इसके अंदर से इसको डालना है और इसको यहाँ से लॉक कर देना है। अभी ये लॉक हो गया। अगर आप कितना भी खींचो ये कैमरा जो है आपका नीचे नहीं गिरेगा, इसलिए ये यहाँ पर एक लॉक दिया है। टोटली ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, इसको आप ले सकते हो। इसको मैंने लिया था 550 में, इसको मैंने सबसे पहले ऑर्डर किया था, उसके बाद मैंने बाकी का चीज़ें जो है उसको ऑर्डर किया था। दोस्तों Chin Mount के बाद आता है J Mount. J Mount भी बहुत ही ज़रूरी है motovlogging setup के लिए। ये भी आपको डिफरेंट क्वालिटी में मिलेगा। ये सब कुछ मैंने इतना जो है इसको मैंने साथ में ऑर्डर किया था। ये भी मुझको पड़ा पूरा पाँच सौ रुपया में। तो बताता हूँ मैं आपको क्या क्या चीज़ें इसके बारे में मैंने अभी बताया। ये जो है J Mount, उसके बाद में आता है ये Pole Mount. दोस्तों ये Pole Mount जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसको लेने के लिए मैंने बहुत स्ट्रगल किया है, क्योंकि इतना इतना चीज़ें जो आपको अवेलेबल है जिसको इसको है ना सेपरेट से ऐड करना पड़ता है, ये साथ में नहीं आता है। और ये जो Pole Mount है ना, ये ये ऊपर का जो ऐसा राउंड जैसा है, इसको आप ऐसा सेपरेट कर सकते हो, इसको सेपरेट कर सकते हो, बाद में इसको ऐसा ही अटैच कर सकते हो इसके ऊपर। ये जो है इसके ऊपर अटैच हो जाता है कुछ इस तरह से, देखिए इस तरह से अटैच हो जाता है। उसके बाद ये जो है Screw इसके अंदर डाल के इसको टाइट करना होता है। दोस्तों लास्ट चीज़ जो आपको चाहिए वो एक होल्डर, एक एक्शन प्रो का होल्डर। ये आप देख सकते हो ये एक्शन प्रो का होल्डर है। अगर आपके घर पर आ, कोई भी पुराना सेल्फी स्टिक हो जिसके ऊपर इस तरह से निशान हो तो आपका ये Mobile Holder चल सकता है, जिसके ऊपर आप अपना मोबाइल रख सकते हो। ये जो है मेरे पास एक पुराना मोबाइल है जिसको मैं यूज़ नहीं करता हूँ। अभी डेमो के लिए मैं इसके ऊपर अटैच करने वाला हूँ। इसका क्वालिटी जो है वो बहुत ही अच्छा है। इसको ऊपर से कुछ इस तरह से टाइट कर सकते हो। अभी मैं टाइट करके दिखाता हूँ। कुछ आप इस तरह से, ये देखिए, कुछ इस तरह से आप टाइट कर सकते हो। इससे है ना मोबाइल नहीं गिरता है। ये ये जो है ना जो टाइट कर देता है इसको। यहाँ से देखिए एक Screw है, इसको बाद में इसको लूज़ भी कर सकते हो। सब कुछ था हमारा motovlogging का setup. अभी हम क्या करेंगे, इस हेलमेट के ऊपर इसको अटैच करके देखेंगे। सबसे पहले अभी हम क्या करेंगे, Chin Mount को लेंगे और इसको इसके ऊपर कुछ इस तरह से इसको अटैच करेंगे। ये एक जो साइड है इसका, इसको इधर अंदर से लेंगे और इसको ओपन करेंगे लॉक को, यहाँ इस तरह से इसको रफली एक लॉक कर देते हैं। उसके बाद आपको दूसरा लेना है, दूसरा बेल्ट, इसको भी आपको ऐसा ही करना है, इसके अंदर डालना है और इसको भी आपको टाइट कर देना है। अभी यहाँ पर जो है रफली टाइट हुआ है, लाइटली। अभी इसको एडजस्ट करना है, आपको किधर setup चाहिए उधर। अभी मैं इसको एकदम सेंटर पे लगाऊंगा।
अभी ये बन चुका है हमारा setup जो है इसका टाइट। ये देखिए अभी ये टाइट बन चुका है, कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। इसके बाद में हमें क्या करना है, J Mount लेना है, ये J Mount लेना है और यहाँ इसके ऊपर रखना है और इसको यहाँ से इस तरह से इसको पकड़कर पुश कर देना है। अभी थर्ड स्टेप जो है इसको ऊपर आता है ये Pole Mount. Pole Mount को आप इजीली टाइट कर सकते हो। पहले क्या करना है आपको, इसके ऊपर ये ये जो तीन है ना, तीन इसके बीच में होता है, इसको कुछ इस तरह से लगाना है। बाद में आपको ये Screw है ना, Screw को लेकर इसके अंदर डालना है और इसको इस तरह से टाइट कर देना है। लास्ट स्टेप जो है वो आपका होल्डर की बारी है। होल्डर को क्या करना है, अगर मैंने तब बताया था अगर आपका होल होगा ना किसी भी होल्डर पर, इसके ऊपर आप इसको अटैच कर सकते हो इजीली। अभी क्या करेंगे, इसके ऊपर इस तरह से लगाकर कुछ इस तरह से इसको अभी इसको राउंड घुमाना है और टाइट कर देना है। टाइट करने के लिए नीचे का Screw जो है उसको थोड़ा, ये Screw देते इसलिए कि नीचे ये होल्डर को मजबूत कर सकते। अभी ये हो चुका है टाइट। ये आप देख सकते हो हमारा motovlogging का setup जो है हेलमेट के ऊपर लग चुका है। अभी ये कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। अभी उसके बाद क्या करना है, अभी मैं फ़िलहाल तो एक डेमो मोबाइल जो है इसको मैं यूज़ करूँगा। अभी इसको मोबाइल को कुछ इस तरह से आपको अटैच करना है। ये देखिए आपका setup जो है motovlogging का तैयार हो चुका है। अभी कुछ इस तरह से दिखेगा। देखिए इसको है ना आप थोड़ा नीचे एडजस्ट भी कर सकते हो, ऊपर भी कर सकते हो, इस तरह से भी कर सकते हो। तो ये बन चुका है हमारा motovlogging का setup तैयार। थोड़ी देर बाद एक राउंड मार के आते आपको दिखाऊंगा कि ये आपको गोप्रो का फील देता है या कि नहीं। दोस्तों राइड को जाने के पहले मैं आपके साथ कुछ चीज़ें आपको आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। दोस्तों आपको motovlogging के लिए कोई भी प्रोफेशनल गोप्रो या कैमरा की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास एक एंड्रॉयड मोबाइल हो तो उससे भी आप स्टार्ट कर सकते हो motovlogging बनाना। आपको बस चाहिए कि एक ऐसा ही एक setup चाहिए आपको जो कि वन के के अंदर मिल जाता है। उससे भी सस्ता वाला मिल जाता है आपको Flipkart या अमेज़ोन पर, इससे इससे भी सस्ता वाला आपको मिल जाता है। इसको मैंने वन के के अंदर लिया है सब setup, तो इसका क्वालिटी बहुत ही अच्छी है, ये देख सकते हो। जो भी मैं vlogs बनाता हूँ वो मैं मेरे स्मार्टफोन पे ही बनाता हूँ। हालांकि मेरे पास अभी कुछ भी नहीं है। अभी इसके ऊपर एक चीज़ लगना बाकी है, वो है माइक। माइक का भी कुछ इंतज़ाम नहीं किया है मैंने, फ़िलहाल तो ये स्टार्टिंग है मेरा motovlogging का, देखते हैं क्या होता है आगे आगे चलकर। फिलहाल तो ये आप देख सकते हो मेरा setup जो है, मैंने हेलमेट को पहन लिया है, कुछ इस तरह से आप दिख रहा है। देखिए मोटो व्लॉगर्स के जैसा ही दिख रहा है आपको।
ये आप देख सकते हो, ये मुझे गोप्रो का फील दे रहा है। चलो ये एक राउंड मार के आते हैं गाड़ी पर। ओवरऑल ये बहुत ही अच्छा है, आपको गोप्रो की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी अगर आपके पास एंड्रॉयड और ये होल्डर सब कुछ हो तो, setup हो तो motovlogging का। आगे जाते हैं, आगे जाके आपको दिखाऊंगा आपको स्टेबलाइज कैसा मिलता है इस पर। फ़िलहाल तो मेरा हेलमेट जो है वो बहुत ही लाइट वेट है, देखते हैं कैसा हमको स्टेबलाइज मिलता है। जैकी। तो अभी आपने देखा कि कैसा आपको स्टेबलाइजेशन मिलता है। तो अगर आपका हेलमेट हैवी हो तो बहुत अच्छा स्टेबलाइज देता है। मेरा हेलमेट जो है थोड़ा लाइट वेट है, इसलिए स्टेबलाइजेशन इतना अच्छा नहीं मिला। और उसके ऊपर हमारा रोड जो है वो कंक्रीट रोड है। डामर रोड होता तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कंक्रीट रोड पे आपको ऊपर नीचे तो ज़रूर मिलेगा। आप अगर हाईवे पर राइडिंग करते हो तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि वो स्ट्राइट रोड है, कोई भी ऊपर नीचे आपको नहीं मिलेगा। सो ओवरऑल प्रोडक्ट बहुत अच्छा है, आप परचेस कर सकते हो। मेरा सजेशन है कि motovlogging के लिए बेस्ट प्रोडक्ट है, क्वालिटी भी अच्छी है और आपके बजट में भी आएगा, इसलिए आप परचेस कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको मेरा ये आज का motovlogging का वीडियो जो है पसंद आए तो एक प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। जो भी आपके दोस्त motovlogging करना चाहते हैं उनको ये वीडियो आज का शेयर कीजिएगा। तो ऐसे ही मेरे चैनल को देखते रहिएगा, SUBSCRIBE कीजिएगा। तो मिलता हूँ मैं आपको अगले vlog पर। बाय।